नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित digital shiksha पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलनों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण, क्योंकि इस क्लास से आपको एक क्वेश्चन अवश्य छपा हुआ मिलेगा। आप चाहे एसएससी का पेपर दे रहे हो, चाहे यूपी ट्रिपल एससी का कोई सा भी वनडे कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हो, एक क्वेश्चन इस क्लास से अवश्य ही आएगा। क्लास को पूरा देखिएगा। यदि आपको क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए भैया जो पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन है इसका आयोजन कब से कब तक हुआ, तो आप बताएंगे 22 से 24 अगस्त 2023। कब से कब तक, तो आप बताएंगे 22 से 24 अगस्त 2023 तक इसका आयोजन हुआ। कहाँ हुआ, तो आप बताएंगे जोहान्सबर्ग में हुआ। अब ये जोहान्सबर्ग पड़ता कहाँ है, तो आप बताएंगे साउथ अफ्रीका में पड़ता है। तो पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में हुआ 22 से 24 अगस्त 2023 के मत याद रखिएगा। इसकी अध्यक्षता किसने की? जब भैया यह साउथ अफ्रीका में हुआ तो साउथ अफ्रीका का सर्वोच्च आदमी इसकी अध्यक्षता भी करेगा। कहते हैं साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा ने इसकी अध्यक्षता की है। ठीक है, तो पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जो जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में हुआ, इसकी अध्यक्षता सिरिल रामफोसा ने की। अब भैया सिरिल रामफोसा कौन है, तो आप बताएंगे भैया साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं। लेकिन इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया, यदि आपसे ये पूछा जाए तो आप बताएंगे जो इसमें भारत का प्रतिनिधित्व है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसके भारत का प्रतिनिधित्व किया गया। लेकिन हर चीज़ का एक विषय होता है, इसका भी एक विषय है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 है, इसका विषय क्या था, तो आप बताएंगे भैया कि जो इसका विषय है, कहते हैं ब्रिक्स और अफ्रीका, ब्रिक्स और अफ्रीका कहते हैं पारंपरिक रूप से त्वरित विकास, सतत विकास और समावेशी बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी की बात करता है ये। ठीक है, याद रखिएगा, ये बेहद ही महत्वपूर्ण है। आपसे विषय भी पूछा जा सकता है। कहते हैं विषय ब्रिक्स और अफ्रीका पारंपरिक रूप से त्वरित विकास, सतत विकास और समावेशी बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी है। हाँ, एक चीज़ और आपसे बेहद ही महत्वपूर्ण है, इसमें कितने नए देश शामिल हुए, तो आप बताएंगे भैया कि इसमें छः नए देश शामिल हुए। कहते हैं पंद्रहवां जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जो साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में हुआ, जो 22 से 24 अगस्त 2023 को, जिसकी अध्यक्षता सिरिल रामफोसा जी के द्वारा की गई, लेकिन भारत का प्रतिनिधित्व उसमें नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। इसमें छह नए देश शामिल हुए। छह नए देश कौन है? एक तो मिस्र है, दूसरा सऊदी अरब है, यूएई है, इथोपिया, अर्जेंटीना और ईरान। ठीक है, याद रखिए, एक भी देश पूछा जा सकता है आपसे, सीधे सीधे ऑप्शन में आएगा। ठीक है, याद रखिएगा, कहते हैं मिस्र, सऊदी अरब, यूएई, इथोपिया, अर्जेंटीना और ईरान। क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्लास को पूरा देखिएगा। यदि आपको क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपना फीडबैक अवश्य दें। और याद रखिए, हम आपकी UP triple S C pet की जो आपके लिए जो क्लासें चलाई जा रही हैं वो बेहद ही महत्वपूर्ण। आपकी पहले थ्योरी क्लास चलाई हमने, हम आपकी अब M C Q previous year question की क्लास चला रहे हैं। यदि आपने वो ना देखें तो वो भी अवश्य देखें। आइए आगे की ओर चर्चा करते हैं कि बत्तीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन 2023। क्वेश्चन आपसे यहाँ पूछा जा सकता है कि बत्तीसवां अरब शिखर सम्मेलन होता है, कहते हैं बत्तीसवां जो अरब लीग शिखर सम्मेलन है इसका आयोजन कहाँ हुआ और कब हुआ? तो आप बताएंगे 19 मई 2023। इसका आयोजन 19 मई 2023 जेद्दा सऊदी अरब में हुआ। कहाँ हुआ? तो आप बताएंगे 19 मई 2023 को सऊदी अरब के जेद्दा में हुआ, जबकि इसकी अध्यक्षता किसने की? तो आप बताएंगे मोहम्मद बिन सलमान। तो मोहम्मद बिन सलमान के द्वारा इसकी अध्यक्षता करी जाती है। अब मोहम्मद बिन सलमान हैं कौन? तो आप बताएंगे कि सऊदी अरब के प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, याद रखिएगा। तो सऊदी अरब के प्रधानमंत्री हैं। तो बत्तीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? आप बताएंगे 19 मई 2023 को सऊदी अरब के जेद्दा शहर में यह आयोजित किया गया। इसकी अध्यक्षता किसने की? तो आप बताएंगे मोहम्मद बिन सलमान, जो कि सऊदी अरब के प्रधानमंत्री होते हैं, उसकी अध्यक्षता करते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। देखिए जहाँ पे समझाने के लिए होगा वो हम आपको समझाएंगे, लेकिन ये सीधे सीधे चीज़ें याद रखने वाली हैं। और एक विश्वास मानिएगा, आप चाहे कोई सा भी पेपर दें, आप S S C C G L का, जी डी का, एम टी एस का या U P triple S C PET का, U P triple S C, कोई सा भी आप पेपर दें, अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन से क्वेश्चन आएगा। आपके करंट के लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण आवश्यक है और आपकी Static gk के लिए भी आवश्यक है। इसलिए क्लास को पूरा देखिएगा। यदि आपको क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए आगे चर्चा करते हैं कि छठवां हिंद महासागर सम्मेलन, छठवां हिंद महासागर सम्मेलन कहाँ हुआ और कब हुआ? तो आप बताएंगे यह छठवां हिंद महासागर सम्मेलन है, यह 19 मई 2023 को ढाका, ढाका कहाँ पड़ता है? तो आप जानते हैं, तो ढाका बांग्लादेश में पड़ता है। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो बताइए बांग्लादेश की मुद्रा क्या है, तो आप बताएंगे टका। ठीक है, टका बांग्लादेश की मुद्रा होती है। अब देखिए छठवां हिंद महासागर जो सम्मेलन है 19 मई 2023 को ढाका के बांग्लादेश में इसको आयोजन किया गया। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई? तो आप बताएंगे शेख हसीना। शेख हसीना जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता करी गई। अब शेख हसीना कौन है? तो आप बताएंगे कि बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, याद रखिए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री। ये भी याद रखिएगा कि किस देश के कौन प्रधानमंत्री हैं, ये आपके Static gk के लिए महत्वपूर्ण है। कौन सा सम्मेलन कहाँ पे आयोजित हुआ, किसकी अध्यक्षता की, ये आपके लिए भी महत्वपूर्ण है। ठीक है, याद रखिए। विषय पूछा जाता है, कहते हैं विषय, कहते हैं इसका विषय क्या है कि छठवां हिंद महासागर जो सम्मेलन हुआ इसका विषय क्या है? तो आप बताएंगे शांति, समृद्धि और लचीले भविष्य के लिए साझेदारी। क्या है? कहते हैं शांति, समृद्धि और लचीले भविष्य के लिए साझेदारी इसका विषय होता है। अब ठीक है, देखिए छठवां हिंद महासागर सम्मेलन कहाँ आयोजन हुआ, कब हुआ? तो कहते हैं 19 मई 2023 को इसका आयोजन किया गया। साथ साथ बोलिएगा, कहते हैं छठवां हिंद महासागर सम्मेलन 19 मई 2023 को बांग्लादेश के ढाका में इसका आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता शेख हसीना करती हैं, जो कि बांग्लादेश की प्रधानमंत्री होती हैं। इसका विषय क्या होता है? कहते हैं छठवां हिंद महासागर शिखर सम्मेलन, इसका विषय क्या होता है? तो आप बताएंगे शांति, समृद्धि, लचीले भविष्य के लिए साझेदारी इसका विषय होता है। ठीक है, याद रखिएगा।
क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण है। और एक चीज़ और याद रखिए, बांग्लादेश की अगर आपसे मुद्रा पूछी जाए तो आप बताएंगे टका, ठीक है। अपने पड़ोसी देश की जो चीज़ें हैं, अब उनकी मुद्रा है, उनके राष्ट्रीय खेल इत्यादि सब याद भी रखिएगा, ये आपसे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। आइए आगे की ओर चर्चा करते हैं। कहते हैं उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन बेहद ही महत्वपूर्ण, आप जितना V I P very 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 most important है यह, ठीक है, याद रखिए। कहते हैं उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कब से कब तक हुआ और कहाँ हुआ? तो उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 19 से 21 मई कहाँ हुआ? हिरोशिमा जापान में हुआ है, ठीक है। तो उनचासवां जी सेवन का जो शिखर सम्मेलन है वो 19 से 21 मई जापान के हिरोशिमा में हुआ। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करेगी? तो बताएंगे इसकी अध्यक्षता भैया जापान के प्रधानमंत्री करते हैं। अब जापान के प्रधानमंत्री कौन है? तो आप बताएंगे फूमियो किशिदा। तो जापान के प्रधानमंत्री जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता करी गई, जो कि फूमियो किशिदा हैं, ठीक है, याद रखिएगा। कहते हैं उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? आप बताएंगे जापान में इसका आयोजन किया गया। कब से कब तक? कहते हैं उन्नीस से इक्कीस मई 2023 में इसका आयोजन किया गया। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई? तो आप बताएंगे भैया कि जापान के प्रधानमंत्री जिनका नाम फूमियो किशिदा है उनके उनके द्वारा इसकी अध्यक्षता करी जाती है। लेकिन जी सेवन का मुख्य बिंदु क्या है? जी सेवन का जो मुख्य बिंदु है, कहते हैं जी सेवन ने 2005 तक वैश्विक स्तर पर न्यूनतम उत्सर्जन की आवश्यकता पर बल दिया है, ठीक है। कहते हैं न्यूनतम उत्सर्जन की आवश्यकता के ऊपर जी सेवन कहता है 2025 तक हम न्यूनतम उत्सर्जन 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 करेंगे, ठीक है। अब देखिए अगर आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए कि अड़तालीसवां अड़तालीसवां जो जी सेवन शिखर सम्मेलन है वो कहाँ हुआ था? तो आप बताएंगे भैया कि जर्मनी में हुआ था, जो कि 2022 में हुआ। लेकिन आगे का पचासवां कहाँ होगा? तो आप बताएंगे इटली में 2024 में आयोजन किया गया। लेकिन उनचासवां कहाँ हुआ? तो आप बताएंगे जी सेवन का उनचासवां शिखर सम्मेलन जो कि जापान में हुआ। तो पचासवां सॉरी अड़तालीसवां कहाँ हुआ? तो आप बताएंगे अड़तालीसवां जर्मन में हुआ, ठीक है। पचासवां कहाँ होगा? तो आप बताएंगे इटली में होगा, ठीक है। जी सेवन का उनचासवां कहाँ हुआ? तो आप बताएंगे जापान के हिरोशिमा में हुआ। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई? तो आप बताएंगे प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा के द्वारा करी गई। मुख्य बिंदु जी सेवन दो हज़ार पच्चीस तक, सन याद रखिएगा कब से कब तक, तो ये पूछी जाती है। मेन पॉइंट आपके लिए ये है। इसका विषय कब से, कहते हैं न्यूनतम उत्सर्जन की बात कब से कब तक करी गई है? कहते हैं 2025 तक न्यूनतम उत्सर्जन की आवश्यकता पर बल दिया जाएगा, ठीक है। अड़तालीसवां कहाँ हुआ? तो आप बताएंगे इटली जर्मनी में हुआ था, ठीक है। अड़तालीसवां इटली सॉरी अड़तालीसवां जर्मनी में, और पचासवां कहाँ आयोजन किया जाएगा? तो आप बताएंगे भैया जो पचासवां है वो इटली में आयोजन किया जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। यदि आप क्लास पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं, ठीक है।
बेल आइकन जरूर दबाएं। आइए आगे की ओर चर्चा करते हैं। कहते हैं तेईसवां एस सी ओ शिखर सम्मेलन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण, जितना हो सके इसको रट के जाइए क्योंकि इसका आयोजन जो है आपके देश भारत में किया गया है, इसलिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। कहते हैं कि दो हज़ार सॉरी 2023 में तेईसवां एस सी ओ शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वो भारत में किया गया। यह आयोजन 3 से 4 जुलाई भारत में किया गया। बाईसवां इसका एस सी ओ का जो शिखर सम्मेलन वो कहाँ आयोजन किया गया तो, तो आप बताएंगे समरकंद। समरकंद कहाँ पड़ता है तो उज्बेकिस्तान में। तो तेईसवां एस सी ओ शिखर सम्मेलन है वो कहाँ आयोजित किया गया? कहते हैं जो तेईसवां शिखर सम्मेलन है वो एस सी ओ का वो भारत में आयोजित किया गया 3 से 4 जुलाई। लेकिन 22वें नंबर का कहाँ तो आप बताएंगे उज्बेकिस्तान के समरकंद शहर में इसका आयोजन किया गया था। ठीक है, याद रखिएगा। तो एक बार फिर से बोलिएगा कि तेईसवां एस सी ओ शिखर सम्मेलन 2023 3 से 4 जुलाई भारत में इसका आयोजन हुआ। वहीं बाईसवां एस सी ओ शिखर सम्मेलन का आयोजन समरकंद उज्बेकिस्तान में हुआ, जो कि 2022 के अंतर्गत होता है। ठीक है, याद रखिएगा। और आगे के ऊपर चर्चा करते हैं। कहते हैं अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन बेहद ही महत्वपूर्ण है। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 आयोजन पूछे, आप सभी को पता है कि इसका आयोजन भारत में किया गया। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया। थीम क्या थी आप बताएंगे, एक हिंदी में अगर नाम लिख के आता है तो बताएंगे वसुधैव कुटुंबकम, इंग्लिश में आता है तो आप बताएंगे वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर। ठीक है, याद रखिएगा। कहते हैं अठारहवां जी ट्वेंटी जो शिखर सम्मेलन 2023 की मेज़बानी किसके द्वारा करी गई तो आप बताएंगे भारत के द्वारा करी गई। इसकी थीम रखी गई वसुधैव कुटुंबकम। अगर इंग्लिश में पूछा जाए तो आप बताएंगे one earth one family one future. जिसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई तो आप बताएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता करी गई। इसके शेरपा कौन होते हैं तो आप बताएंगे अमिताभ कांत इसके शेरपा होते हैं। ठीक है, याद रखिए अमिताभ कांत इसके शेरपा होते हैं। कहते हैं पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक उदयपुर राजस्थान में आयोजित करी गई थी। पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक उदयपुर राजस्थान में आयोजित करी गई। सत्रहवां जो जी ट्वेंटी वाला सम्मेलन हुआ सत्रहवां, वो कहाँ हुआ तो आप बताएंगे इंडोनेशिया के बाली में हुआ था। ठीक है, तो कहाँ हुआ इंडोनेशिया के बाली में 2022 में। लेकिन हमारा क्रम का जो भारत में आयोजन हुआ वो अठारहवां, इसके आगे भी होगा। उन्नीसवां कहाँ होगा तो आप बताएंगे उन्नीसवां क्रम का जो है वो ब्राज़ील 2024 में आयोजन होगा। ठीक है, याद रखिएगा। तो अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया आप बताएंगे भारत में किया गया। थीम अक्सर कर पूछी जाती है, बहुत ज़्यादा थीम पूछी जाती है, याद रखिएगा। वसुधैव कुटुंबकम है, इसका मतलब one earth one family one future. इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई तो आप बताएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अठारहवीं जी ट्वेंटी की शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करी गई।
शेरपा कौन है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जी ट्वेंटी का जो भारतीय शेरपा कौन है, तो आप बताएंगे अमिताभ कांत हैं। पहले जी ट्वेंटी शेरपा की मीटिंग कहाँ हुई, तो आप बताएंगे उदयपुर राजस्थान में हुई। सत्रहवां जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, तो आप बताएंगे इंडोनेशिया के बाली में, जो 2022 में। आगे वाला आने वाला कहते हैं उन्नीसवां कहाँ पे होगा, तो आप बताएंगे भैया ब्राजील 2024 में होगा। ठीक है, याद रखिएगा। आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए I two U two, I two U two ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही जाना है किसी ना किसी शिफ्ट में, ये बात रखिएगा। कहते हैं पहला आई टू you to शिखर सम्मेलन 2022 में हुआ। यह कब हुआ, तो कहते हैं आयोजन 14 जुलाई 2022 को वर्चुअली आयोजित किया गया था। भारत की ओर से इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा करी गई। और आई टू you to का मतलब क्या होता है, अब की बार जो B P S C T R E का फर्स्ट शिफ्ट का 24 तारीख का जो पेपर था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया आई टू you to, कहते हैं इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएसए, ये चारों याद रखिएगा। इंडिया होता है, इजराइल होता है, यूएई होता है और यूएसए होता है, याद रखिएगा। मुख्य बिंदु की अगर आप बात करते हैं तो इस सम्मेलन में छह क्षेत्रों की बात करी गई है। कहते हैं यह जो सम्मेलन है आई टू you to, इसमें छह क्षेत्रों की बात करी गई। जल, ऊर्जा, परिवहन, अंतरिक्ष, स्वास्थ्य और खाद्य सुरक्षा की इसमें बात करी गई है। जो छह क्षेत्र हैं, छह क्षेत्र भी याद रखिएगा, जल, ऊर्जा, परिवहन, अंतरिक्ष, स्वास्थ्य और खाद्य सुरक्षा की बात करी गई है। तो आई टू you to में कितने देश हैं आप बताएंगे, चार देश हैं, इंडिया, इजराइल, यूएई, यूएसए। कब आयोजन किया गया? पहली बार 2022 में वर्चुअली किया गया। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता करी। क्वेश्चन पूछा ही जाता है आई टू you to से, ठीक है, बार बार पूछा जा रहा है। अभी हाल ही में बीपीएससी ने पूछा था, ठीक है। देखिए अब चर्चा करते हैं कि बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2022, इससे भी या क्वेश्चन एक ना एक आपको किसी ना किसी परीक्षा में क्वेश्चन भी आपको आया हुआ मिलेगा कि बताइए NATO, NATO North Atlantic Treaty Organization जिसका फुल फॉर्म होता है, इसी के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2022 जिसका आयोजन 28 से, याद रखिए 28 से 23 जून, कब से कब तक कहते हैं 28 से 23 जून के मध्य किया जाता है। और किया कहाँ जाता है, तो आप बताएंगे स्पेन के मैड्रिड में इसका आयोजन किया जाता है। कहते हैं बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाता है, तो बताएंगे स्पेन के मैड्रिड में इसका आयोजन किया जाता है। अध्यक्षता इसकी कौन करता है, तो बताएंगे नाटो महासचिव जेम्स स्टोनलेट करते हैं, ठीक है, स्टोल्टेनबर्ग करते हैं। कहते हैं नाटो के इस समय अध्यक्ष कौन है, तो आप बताएंगे जेम्स स्टोल्टेनबर्ग इसके अध्यक्ष हैं। इसके द्वा-, इनके द्वारा ही नाटो की जो बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन हुआ उसकी अध्यक्षता की जाती है। मुख्य बिंदु क्या है, तो आप बताएंगे फिनलैंड और स्वीडन को गठबंधन में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। यह क्वेश्चन याद रखिएगा कि बताइए कि बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ, तो आप बताएंगे स्पेन के मैड्रिड शहर में हुआ। कब से कब तक हुआ, आप बताएंगे 28 से 23 जून तक हुआ। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई, तो आप बताएंगे नाटो महासचिव जेम्स वर्ग के द्वारा करी गई। मुख्य बिंदु क्या है? मुख्य बिंदु में यह है कि फिनलैंड और स्वीडन को आमंत्रित किया गया कि भैया आप आइए हमारे गठबंधन में शामिल होइए आके, ठीक है। अब देखिएगा, अब बत्तीसवां तो ये है, इकतीसवां भी हमें याद रखना पड़ेगा कि कहाँ आयोजन हुआ था। तो इकतीसवें क्रम का बेल्जियम के ब्रुसेल्स में आयोजित हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। तो इकतीसवां कहाँ? बेल्जियम के ब्रुसेल्स में आयोजित हुआ था। बत्तीसवां कहाँ आयोजित हुआ? तो आप बताएंगे जो बत्तीसवां क्रम का है यह कहाँ आयोजित हुआ? तो आप बताएंगे जो बत्तीसवें क्रम का है यह है आपके स्पेन, जो कि मैड्रिड, स्पेन के मैड्रिड शहर में आयोजित किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर याद रखिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि आप तक हमारे पास आपके यानी कि हमारे चैनल की पल पल अपडेट आपके पास पहुंचती रहे, ठीक है, याद रखिएगा। कहते हैं कि बारहवां विश्व हिंदी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो आप बताएंगे आयोजन इसका फिजी में हुआ। बारहवां विश्व हिंदी शिखर सम्मेलन कहते हैं इसका आयोजन फिजी, जो कि 15 से 17 फरवरी 2023 के मध्य किया गया। इसमें भारत का जो प्रतिनिधित्व है वो विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा किया गया। इस सम्मेलन का जो भविष्य है हिंदी पारंपरिक ज्ञान में कृत्रिम मेघा तक है, याद रखिएगा। तो बारहवां विश्व हिंदी शिखर सम्मेलन फिजी में इसका आयोजन किया गया। कब से कब तक? तो आप बताएंगे 15 से 17 फरवरी 2023 तक। भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो आप बताएंगे विदेश मंत्री एस जयशंकर जी के द्वारा इसका प्रतिनिधित्व किया गया। कहते हैं सम्मेलन का भविष्य क्या है? तो बताएंगे हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम मेघा तक, ठीक है। तो बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजन कहाँ हुआ? आप बताएंगे फिजी में आयोजन। कुछ नहीं याद रख सकते तो इतना ही तो याद रखना है। कहते हैं बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन है वो फिजी में आयोजित हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। इसका विषय जरूर याद रखिएगा। कहते हैं हिंदी, हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम मेघा तक, ठीक है, याद रखिएगा, बेहद ही महत्वपूर्ण है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कहते हैं चौदहवां एयर इंडिया 2023, एयर इंडिया जो शो होता है, जो इसका आयोजन कहाँ हुआ? तो आप बताएंगे इसका आयोजन बेंगलुरु में हुआ, जो कि 13 से 17 फरवरी 2023 के मध्य हुआ। इसका विषय क्या था? तो आप बताएंगे इसका जो विषय है the runway to a billion opportunity, ठीक है। तो चौदहवां एयर इंडिया जो 2023 का जो शो है वो बेंगलुरु में आयोजित किया गया, 13 से 17 फरवरी के मध्य आयोजित किया गया। The runway to a billion opportunity इसका विषय होता है, याद रखिएगा, बेहद ही महत्वपूर्ण है। सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन, कहते हैं सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो आप बताएंगे भैया यह मध्य प्रदेश के इंदौर में आयोजित हुआ। यह भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, इसको भी याद रखिएगा कि सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो आप बताएंगे इंदौर में आयोजित हुआ, ठीक है। देखिए क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण है, हमने उन सम्मेलनों को शामिल किया है जो आपकी परीक्षा में आने के लिए बैठे हैं या फिर पहले आ चुके हैं और फिर से तैयारी कर रहे हैं परीक्षा में आपकी आने के लिए, ठीक है। कहने का मतलब बेहद ही महत्वपूर्ण यह सेशन है। यदि आपको सेशन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपना फीडबैक अवश्य दें। कहते हैं सत्रहवां प्रवासी भारतीय शिखर सम्मेलन है वो आयोजन कहाँ हुआ? तो आप बताएंगे मध्य प्रदेश के इंदौर में इसका आयोजन हुआ। इसके मुख्य अतिथि कौन थे इसमें? तो आप बताएंगे इसमें जो मुख्य अतिथि हैं वो डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली हैं, जो कि गुयाना के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, याद रखिए। तो सत्रहवां प्रवासी भारतीय शिखर सम्मेलन, सत्रहवां भारतीय प्रवासी शिखर सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ। इसमें मुख्य अतिथि डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली जो कि गुयाना के राष्ट्रपति हैं। इसका विषय क्या था? तो आप बताएंगे डायस्पोरा। डायस्पोरा मतलब कहते हैं, इसको समझाया तो इन्होंने कहा कि अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्व स्तरीय भागीदारी। ठीक है, याद रखिए। तो अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्व स्तरीय भागीदारी किसका विषय होता है? तो आप बताएंगे सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो 2023 में आयोजित हुआ। कहते हैं इसका आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में हुआ। इसमें मुख्य अतिथि कौन थे? तो आप बताएंगे डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, इसमें जो कि गुयाना के राष्ट्रपति होते हैं, इसके मुख्य अतिथि हुआ करते थे। ठीक है, आइए कोप पंद्रह यानी कि कोप फिफ्टीन के ऊपर बात करते हैं। कहते हैं कोप फिफ्टीन जो कि जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन की, याद रखिए एक चीज़ याद रखिए, कोप फिफ्टीन ये कौन सा है? तो आप बताएंगे जैव विविधता वाला ये कोप फिफ्टीन है, जलवायु परिवर्तन वाला नहीं है, वो अलग है। ठीक है, वो कोप ट्वेंटी आएगा इस समय। कहते हैं कोप फिफ्टीन, कहते हैं जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, याद रखिएगा। ठीक है, इसका जो आयोजन है वो कहाँ किया गया? तो आप बताएंगे कि जो कोप पंद्रह है जो कि जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन 2023, इसका आयोजन उन्नीस इसका आयोजन 19 दिसंबर 2022 कनाडा के मॉन्ट्रियल में किया गया है। याद रखिए, आपको देखिए कनाडा के मॉन्ट्रियल में तो किया गया है, लेकिन इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा करेगी, यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। कहते हैं इसकी अध्यक्षता, परंतु इसकी जो अध्यक्षता है वो चीन के द्वारा करी गई। इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा? तो आप बताएंगे चीन के द्वारा। लेकिन आयोजन कहाँ हुआ? तो बताएंगे कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में इसका आयोजन हुआ। कहते हैं कोप फिफ्टीन जो कि जलवायु सॉरी जैव विविधता वाला, जलवायु वाला अलग है, वो याद रखिएगा, वो अलग है। ठीक है, ये जैव विविधता वाला कोप पंद्रह है। ठीक है, सीओ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, याद रखिएगा। कहते हैं जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कहाँ, आप बताएंगे सबसे पहले भैया कि कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में, लेकिन इसकी अध्यक्षता चीन की, एक चीन के द्वारा इसकी अध्यक्षता करेगी। लेकिन भारत का जो इसमें प्रतिनिधित्व वो किसने किया? तो भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए इसमें भारत के पर्यावरण जलवायु मंत्री श्री भूपेंद्र यादव जी के द्वारा इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया, यानी कि भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए गए। ठीक है, तो कोप पंद्रह ये कौन सा है, या ये भी याद रखिए, ये भी महत्वपूर्ण है। कोप फिफ्टीन तो है ये, लेकिन ये जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन वाला है, जलवायु परिवर्तन वाला कोप अलग है, ये कोप फिफ्टीन ये अलग है। ठीक है, याद रखिए इसका आयोजन 19 दिसंबर 2022 कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में किया गया। चीन के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है। भारत का प्रतिनिधित्व इसमें पर्यावरण जलवायु मंत्री श्री भूपेंद्र यादव जी के द्वारा किया गया है। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपना फीडबैक अवश्य दें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाएं, बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। यदि आपको क्लास पसंद आई हो तो धन्यवाद, और तैयारी करते रहिएगा, हमारी क्लास बराबर देखिएगा, क्योंकि हम आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बराबर एक डाटा बना रहे हैं, छांट छांट के बिल्कुल एक तैयार।
आपकी जो परीक्षा में आने वाले प्रश्न हैं उन्हीं को, उन्हीं की प्रैक्टिस करवा रहे हैं, इसलिए प्रैक्टिस क्लास को ज़रूर देखिएगा, जिस किसी ने वह क्लास ना देखी हो। धन्यवाद।